वेलकम बैक, मैं शान और आज के हम बात करने वाले science 2023 board paper के बारे में। और इस वीडियो में आपको पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ इस board paper का। और ये आपका 80 मार्क्स का और यहाँ पे आपको तीन घंटे मिले थे board paper करने के लिए। और गाइज मैं सीरियसली आपको बता रहा हूँ, ये पेपर मैंने एनालाइज करा और बहुत ही ज़्यादा ईजी पेपर है। अभी हम जब सॉल्यूशंस के करने स्टार्ट करेंगे तो आपको ईजी लगने लगेगा ये। और स्टार्ट करते हैं इसका solution 2023 science का ये हमारा board paper है। और ये ये जनरल इंस्ट्रक्शन है यहाँ पर, ये आप ठीक है एक बार चेकआउट कर सकते हैं। हम अपने सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं सेक्शन ए की तरफ, जहाँ पर आपका मल्टीपल चॉइस आपके गिवन है। ओके तो गाइस सेक्शन नंबर ठीक है, सेक्शन ए की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर वन की तरफ स्टार्ट करते हैं। मल्टीपल चॉइस ये आपके हैं। The balance chemical equation showing reaction between quicklime and water is. देखो कितना आसान क्वेश्चन आया 2023 बोर्ड में। uh, जिस बच्चे ने एनसीईआरटी पढ़ी है ना वो ये क्वेश्चन तुरंत कर देगा, बहुत तेजी से वाला क्वेश्चन कर देगा। आप सभी को पता ही कि ये आपकी जो है एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। जब आपकी क्विक लाइम और वाटर रिएक्ट करता है तो एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन में हीट निकलती है। अब भैया हीट तो इन सभी में निकल रही है, बिल्कुल सही बात है, बट जब ये कैल्शियम ऑक्साइड और एच टू ओ रिएक्ट करता है तो यहाँ पर एक ही जो आपका प्रोडक्ट बनता है वो बनता है सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है। अब ना तो हाइड्रोजन निकलता साथ में, ना ऑक्सीजन निकलती, खाली सी ए ओ एच का होल ट्वाइस निकलता और हीट निकलती, तो आपका जो होगा वो सी आपका जो है वो करेक्ट ऑप्शन होगा। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं गाइस क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Select a pair of olfactory indicator from the following. Olfactory indicator से रिलेटेड अगर आपने एक्टिविटी करी होगी ना केमिस्ट्री की, हमारे आ, जो चैनल है उस पर सारी एक्टिविटी हैं, ठीक है, केमिस्ट्री से रिलेटेड मैंने सारी करा रखी है, तो जिस बच्चे ने केमिस्ट्री की एक्टिविटी करी है उसको पता होगा ये। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है clove oil and vanilla essence, ठीक है। ये आपके ओलफैक्ट्री इंडिकेटर जो एसिड और बेस को बताते हैं स्मेल के थ्रू, आइदर वहाँ पे स्मेल आएगी आइदर वहाँ पे स्मेल नहीं आएगी। तो तो क्वेश्चन नंबर ए का, ठीक है, यहाँ पर पार्ट ए करेक्ट है। नेक्स्ट पार्ट करते हैं, fresh milk has a pH of six to delay its curdling, मतलब दही जमने के दही जमने का जो टाइम है उसको डिले करना है। तो a chemical substance is to added which is, तो देखो ठीक है, फ्रेश मिल्क है जिसका पीएच सिक्स है, तो इसका जो जो दही जो होता है वो भी आपका जो है वो एसिडिक होता है थोड़ा सा, क्योंकि दही खट्टी होती है, तो इसको हमें बेसिक में मिलाना पड़ेगा, ठीक है, तभी इसका जो टाइम है वो यहाँ पे आपका इंक्रीज होगा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो आपका ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ओके, तो गाइस स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ, और ये भी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और मुझे तो अब तक काफ़ी ज़्यादा ईजी, ठीक है, ये पेपर लगा है और एनसीईआरटी बेस्ड ही लगा है अभी तक सारा। आ, ये आपकी रिएक्शन है N A plus two H two O gives N A O H का N A O H plus H two agent in this reaction is. तो गाइज आपको यहाँ पर रिड्यूसिंग एजेंट बताना है, और रिड्यूसिंग एजेंट वो होता है जो दूसरे को रिड्यूस करे और खुद ऑक्सीडाइज हो जाए। तो यहाँ पे देखो कौन दूसरे को रिड्यूस कर रहा है, तो एन ए देखो एच टू ओ में से क्या हुआ, एन ए ने जो है इसका ओ निकाल दिया, ठीक है, और खुद ओ ले लिया। तो यहाँ पे क्या है, एन ए जो है वो आपका रिड्यूसिंग एजेंट है, एच टू ओ नहीं है यहाँ पर जो है रिड्यूसिंग एजेंट नहीं है, क्योंकि एच टू ओ क्या है यहाँ पर जो है वो खुद रिड्यूस हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर hydronium ion are formed by the The reaction between hydronium ion कब बनता है? जब, ठीक है, एसिड जो है वो आपका पानी में डिसोल्व होता है। तो sodium hydroxide and water, sodium hydroxide base है, ठीक है, calcium hydroxide and water no, hydrogen chloride gas, ठीक है, एच सी एल गैस। तो एच सी एल गैस जब पानी में जाएगी तो आयन से ब्रेकडाउन हो जाएगी, और जब आयन से ब्रेकडाउन होएगी तो hydronium ion H three O plus बना लेगी या H two O, H three O plus, either hydronium ion या फिर एच प्लस। तो ये जो हाइड्रोनियम आयन है ये आपका वहाँ से, ठीक है, निकल जाएगा। तो इसका जो क्वेश्चन होगा, जो आंसर होगा वो फिफ्थ का सी होगा। ओके, तो भाई नेक्स्ट की बात करते हैं। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सी, और एन सी ई आर टी बेस्ड है, ठीक है, N C E R T based question आया है ये। जिस बच्चे ने इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, ठीक है, प्रैक्टिस करी होगी वो पक्का ये क्वेश्चन कर लेगा। हमारे चैनल पे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर की वीडियो है, एक बार आप भी जाकर गो थ्रू कर लेना। The correct representation of covalent bonding in an oxygen molecule is, तो आप सबको को पता है कि ये कितना शेयर करता है, ये आपके जो है वो डबल बॉन्ड बनाता है। डबल बॉन्ड का मतलब क्या है कि ये आपके जो है वो चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है, यहाँ पर आपको शेयर करने वाला है। तो यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं, यहाँ पे तीन हो रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर दो हो रहे हैं, यहाँ पे चार हो रहे हैं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है, यहाँ पर चार इलेक्ट्रॉन यहाँ पर शेयर हो रहे होंगे। और नेक्स्ट बात करते हैं which of the following statement is true, कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है एम्फोटेरिक ऑक्साइड के लिए। ओके, एम्फोटेरिक ऑक्साइड क्या होता है, जो एसिडिक और बेसिक दोनों का बिहेवियर शो करते हैं। और आप सभी को पता है जब एसिड और बेस रिएक्ट करता है तो वहाँ पर वाटर निकलता है और एक सॉल्ट निकलता है। It react only with acid and does not form water, नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं, it react with base as well as it react with acid as well as base to form salt and hydrogen gas. Hydrogen gas तो नहीं निकालता, बिल्कुल नहीं निकालता। नेक्स्ट बात करते हैं, it react with both acid as well as base to form salt and water, बिल्कुल ठीक है, आपका जो है वो सी इज द करेक्ट होगा। इट तो जब सी करेक्ट हो गया तो बाकी पढ़ना ही नहीं है, बाकी हम देख सकते हैं it react with only base and does not form water, नहीं, दोनों एसिड और बेस ही रिएक्ट करता है, वाटर फॉर्म करता है। नेक्स्ट बात करते हैं, as compare to terrestrial organisms the rate of breathing in aquatic organism, terrestrial जो लैंड पर रहते हैं और एक्वेटिक जो पानी में रहते हैं, तो आपको मैं बता दूं जो एक्वेटिक जो ऑर्गेनिज्म होते हैं ना उनका रेट जो होता है ब्रीथिंग का एज़ कंपेयर टू जो लैंड पर रहते हैं ज़्यादा होता है। तो देखते हैं जो faster because they need more oxygen for their survival. Next बात करते हैं, फास्ट होता है because the amount of dissolve oxygen in water is fairly low, बिल्कुल ठीक है, जो पानी में जो ऑक्सीजन डिजोल्व होती है ना वो कम होती है एज कंपेयर टू आपके सराउंडिंग जो एयर में ऑक्सीजन डिजोल्व होती है, ठीक है, तो B is the correct option. Next बात करते हैं the process in which the loss of water in the form of vapour from the aerial part of the plant take place X which help the Y, here X and Y respectively are, ठीक है। आप सबको मैं बता दूं कि ट्रांसपिरेशन क्या होता है, आपका लॉस ऑफ वाटर जहाँ से प्लांट जो होता है वो अपना लॉस करता है, ट्रांसपिरेशन करता है, जिससे उसका एक्सक्रीशन होता है।
क्यों करता है? क्योंकि वहाँ पर प्लांट के अंदर का जो टेम्परेचर वो रेगुलेट होता है। तो option B is the correct, transpiration temperature regulation. Next बात करते हैं guys, the bacteria, the bacterial and viral infection that may be cause due to unsafe sex respectively are. तो मैं यहाँ पे आपको बताना है कि बैक्टीरिया और वायरल इन्फेक्शन कौन से होते हैं, ठीक है, जो एसटीडी सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिसीज जो होती है। तो गाइस यहाँ पर ठीक है, ये दोनों आपके वायरल है, ठीक है, वार्ड्स और एचआईवी ये भी आपका, ठीक है, ये भी ठीक है, दोनों आपके वायरल हैं। डी इज़ द करेक्ट, ये आपका बैक्टीरिया है, आपको यहाँ पर पहले बैक्टीरिया बताना फिर आपको वायरल बताना। ये बैक्टीरिया है, ये साइफिल्स बैक्टीरिया से होते हैं, वार्ड्स क्या होती है आपकी, ये वायरस होते हैं। तो D is the correct option, ठीक है। ओके, तो नेक्स्ट बात करते हैं the part in which gustatory receptor are present in our body, ठीक है, कौन सा पार्ट होता है जहाँ पे गैस्ट्री रिसेप्टर प्रेजेंट होता है बॉडी के अंदर, ठीक है। टेस्ट में गैस करता है टंग से, तो क्वेश्चन नंबर जो आपका इलेवन का जो होगा वो सी इज़ द करेक्ट होगा, ठीक है, C is the correct part. Next बात करते हैं consider the following two statement. दो हमारे पास स्टेटमेंट है, स्टार्ट करते हैं। uh, पहला है the trait that express itself in F one generation, जो एफ वन जनरेशन में ट्रेट एक्सप्रेस होते हैं वो कौन से होते हैं। Next the trait that keep on passing from one generation to another, इससे ये तो सभी को पता होगा कि एक जनरेशन दूसरी जनरेशन में, ठीक है, इनहेरिटेड ट्रेट होते हैं। अब फर्स्ट जो होते हैं वो आपका जो एफ वन जनरेशन में होते हैं वो आपका होता है डोमिनेंट ट्रेट, ठीक है, तो आपका इनहेरिटेड यहाँ पर है तो दोनों में ही है। अब आपको ये देखना है कि डोमिनेंट एफ वन में क्या होता है, तो एफ वन में डोमिनेंट ही होता है, तो आपका जो होगा वो C is the correct part, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। A constant current flows in a horizontal wire in a plane of a paper from east to west. Okay, east to west क्या जा रहा है हमारा, ये करंट फ्लो कर रहा है। Uh, as shown in figure, the direction of a magnetic field will be north to south at a point. North to south, देखो ये राइट हैंड थंब रूल यहाँ पर लगेगा। देखो ये डायरेक्शन, ठीक है, ये डायरेक्शन आपकी, आप ये बता रहा है करंट की ईस्ट टू वेस्ट। अब ये वाली जो डायरेक्शन होती है ये वाली होती है आपकी किसकी, ये जो डायरेक्शन होती है ये होती है आपकी मैग्नेटिक फील्ड की। अभी कह रहा है नॉर्थ से साउथ, तो नॉर्थ से साउथ ऐसे होगा, तो नीचे की तरफ क्या होगा, नॉर्थ से साउथ इधर जा रहा है सामने की तरफ नॉर्थ से साउथ, तो ये क्या होगा, डायरेक्टली ब्लो द वायर, ठीक है, ये डायरेक्टली ब्लो द वायर, क्योंकि ईस्ट वेस्ट जा रहा है तो करंट आपका ऐसे जा रहा है तो आपका मैग्नेटिक फील्ड इस तरीके से घूमेगी, ठीक है, ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड जा रही है, ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड है और ये आपका जो है ये आपका है करंट, ठीक है, तो ये B is the correct option. Next बात करते हैं the expression that relate Q I T और सेकंड पार्ट है इसका Q V W respectively are, here the symbol have their usual meaning. Okay, तो गाइज अगर आपको फॉर्मूला पता होगा तो डेफिनेटली आप इस चीज़ को आराम से कर लोगे। मैं आपको फॉर्मूला बता देता हूँ एक बार। I equal to Q by T होता है, ठीक है, और V equal to ठीक है, डब्लू अपॉन क्यू होता है। बस अगर आपको ये फॉर्मूला पता है तो आप इजीली कर लोगे। अगर मैं इस फॉर्मूले को यहाँ से कंपेयर करना चाहूँ तो Q equal to I T हो जाएगा और यहाँ पर W equal to V into Q हो जाएगा। ये करेक्ट ऑप्शन है आपका। बाकी आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है, ये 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 यहीं से कर, ये यहीं से इनकरेक्ट हो गया, ठीक है, आ, ये भी यहीं से इनकरेक्ट हो गया और ये करेक्ट है तो ये वाला इनकरेक्ट हो गया, तो बी जो होगा वो आपका करेक्ट होगा, बी पार्ट। नेक्स्ट बात करते हैं फोर आ फिफ्टीन के बारे में। For a current in a long straight solenoid, ठीक है, N and S pole are created at the two end. Okay, among among the following statement the incorrect statement is. अब आपको यहाँ पर इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, गलत कौन सा है, ठीक है। पहला देखते हैं, the magnetic field lines inside the solenoid are in the form of the straight line, ठीक है, ये तो बिल्कुल करेक्ट चीज़ है। Which indicate that the magnetic field line is uniform at the all point, ठीक है, तो करेक्ट है। The strong magnetic field produce inside the solenoid can magnetize the soft iron place inside it, बिल्कुल, क्योंकि वहाँ पर आप यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है तो वो दूसरे को भी जो, जो है वो मैग्नेटाइज कर देगा अगर सॉफ्ट आयरन प्लेस होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, the pattern of the magnetic field associate with the current carry solenoid is different from the pattern of the magnetic field bar, नहीं, दोनों में ही सेम होता है, ठीक है। बार मैग्नेट का जो पैटर्न है और जो सोलेनॉइड का पैटर्न है वो दोनों सेम होता है, तो ये जो है ये इनकरेक्ट है, ये वाला इनकरेक्ट है, क्योंकि बार मैग्नेट और सोलेनॉइड दोनों ही एक तरीके से एक जैसा बिहेव करती है। The north and south pole, ठीक है, exchange the position when the direction of the current, तो ये भी ठीक है, ठीक है, ये इनकरेक्ट आपका सी है। द सिक्सटीन करते हैं, electric kettle consume one kilowatt of electric power when operate at 220 uh, volt, the minimum rating of the fuse wire to be used for it. Okay, तो गाइस इस क्वेश्चन को ज़रा करते हैं, स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पावर कितने देर की, यहाँ पर सबसे पहले देखो P equal to one kilowatt, तो इसको हम सोल्व कर देंगे हज़ार वाट में। वी कितना दे रखा है, वी दे रखा है टू ट्वेंटी। यहाँ पर क्या निकालना मुझे, आई निकालना है, तो आई हो जाएगा इसका, ठीक है, ये हो जाएगा टू टू ज़ीरो, ठीक है, फोर गया, एट्टी एट आया, मतलब वैल्यू फोर पॉइंट समथिंग, ठीक है, मतलब फोर पॉइंट समथिंग इसकी वैल्यू होगी। अगर मैं यहाँ पर एट्टी एट करूँ तो यहाँ पर ट्वेल्व आ गया, ठीक है, एक सौ बीस करूँ तो यहाँ पर four point eighty eight, four point five answer आएगा इसका, मतलब चार से ज़्यादा है। तो अब ये बताओ कि कौन सा सूटेबल इसमें जो फ्यूज़ आएगा। देखो हमें फोर पॉइंट फाइव से ज़्यादा चाहिए, ठीक है, उसके ऊपर जितना भी वैल्यू होगी वो आपका फ्यूज़ होगा, जो कि आपका मिनिमम रेटिंग होगा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा आपका डी, ठीक है, इतने एम्पेयर का फ्यूज़ आपको चाहिए ही चाहिए।
ओके, तो इतनी बातें समझ, अगर इससे ज़्यादा ठीक है करंट जाएगा तो फ्यूज़ ऑटोमेटिकली वो ब्रेक हो जाएगा। तो इतने एम्पियर का फ्यूज़ आपको चाहिए चाहिए फाइव एम्पियर का। For the question number seventy to twenty two statement are given one level, ठीक है, तो आपके असर्शन एंड रीज़न है। असर्शन रीज़न आपको पता ही है, ठीक है, कैसे सोल्व करते हैं। मैं यहाँ से सेवनटीन से स्टार्ट कर देता हूँ। ओके, पहले पार्ट की तरफ बात करते हैं। Human population show a great deal of variation in trait. Human population में जो है वो बहुत ज़्यादा वेरिएशन आया, बिल्कुल ये बात ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, all variation in a species है equal chance of survival in the environment in which they live. तो गाइज पहले वाला तो आपका ठीक है करेक्ट स्टेटमेंट है, और अगर मैं दूसरे वाले की बात करूँ तो बोलना है कि सारे वेरिएशन जो है वो इक्वल चांस ऑफ सर्वाइवल है अपने एनवायरनमेंट में, नहीं किसी को ज़्यादा चांस मिलता है सर्वाइवल का, किसी को कम चांस मिलता है। तो इसका जो, जो होगा वो असर्शन जो होगा वो आपका करेक्ट है, ठीक है। तो असर्शन इज़ करेक्ट. अगर मैं आपको बताऊँ कि आ, ये आपका सी ऑप्शन आप यहाँ पे आपका होगा, ठीक है। तो गाइस इसमें जो हमारा असर्शन है वो आपका ट्रू है और रीज़न जो है वो फॉल्स है, तो option C is the correct option. Eighteen की अगर मैं बात करूँ, in the following reaction Z N O plus carbon gives Z N plus C O, Z N O undergo reduction. Okay, carbon is a reducing agent that reduce Z N O to Z N. Okay, तो दोनों ही करेक्ट है यहाँ पर, और जो असर्शन है और रीज़न है वो एक दूसरे को एक्सप्लेन कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका जो ऑप्शन होगा वो आपका होगा ए वाला, and correct explanation of the assertion, ठीक है, यहाँ पे ए वाला होगा। ओके, तो यहाँ तक समझ आ रही है। और नेक्स्ट बात करते हैं गाइज यहाँ पर आप क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। तो गाइज 19 क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, असर्शन पढ़ते हैं। The magnetic field lines around a current carry straight wire do not intersect each other. बिल्कुल ठीक बात कह रहा है ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के बारे में। रीजन की बात करते हैं, the magnitude of a magnetic field produce at a given point increase as a current through the wiring, ठीक है, जब ठीक है करंट बढ़ाते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड बढ़ता है, बट ये इंटरसेक्ट के बारे में एज सच कोई एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहा है, ठीक है, असर्शन की। तो यहाँ पर जो है वो दोनों ही यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन होगा, ठीक है, बहुत assertion reason are true but R is not the correct explanation of the assertion, ठीक है। तो यहाँ पे आप बी वाला पार्ट या बी पॉइंट आपका जो है वो ठीक है। असर्शन ए ट्वेंटी के बारे में बात करते हैं, the wall of atria are thicker than those of the ventricle. जो वाल है आर्ट्रिया की वो थिक होते हैं वेंट्रिकल से, नहीं, ठीक है, वेंट्रिकल के जो वाल होते हैं वो थिक होते हैं आर्ट्रिया से। तो आपका ये यहीं पे पता चल गया आपका ये, ठीक है, असर्शन फॉल्स है, तो यहाँ पर डायरेक्टली आपको डी टिक करना है। ऑप्शन बी के बारे में बात करते हैं और ये आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, ठीक है, टू मार्क ईच। पहले पार्ट की तरफ चलते हैं, how is the brain and spinal cord protected in human being. तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड ह्यूमन बीइंग के अंदर कैसे प्रोटेक्ट रहते हैं, आप सभी को पता है जो ब्रेन होता है बोनी बॉक्स के अंदर होता है, ठीक है। आप जो वो ठीक है, पूरा प्रोटेक्ट होता है बोन से। Bony box called as a cranium protects the brain while the spinal cord covered by the vertebral column, ठीक है। तो इन दोनों वर्टिब्रल कॉलम और बोनी बॉक्स की हेल्प से ये आपके दोनों जो आपके पार्ट हैं वो प्रोटेक्ट रहते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं the state one main function of each medulla and cerebellum, ठीक है। तो गाइज अगर मैं बात करूँ सेरिबेलम और मेडुला के बारे में, तो जो आपका मेडुला होता है ना वो कंट्रोल करता है आपका डाइजेशन हुआ, स्वेलिंग हुआ, ठीक है, वोमिटिंग हुआ, तो आप इसमें एक फंक्शन लिख सकते हैं। सेरिबेलम जो होता है ये आपका, ठीक है, बैलेंस हुआ, पोस्चर हुआ, ये इस तरीके की चीज़ों को आपको कंट्रोल करता है सेरिबेलम। क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ चलते हैं। पहला पार्ट पढ़ते हैं, on heating X at 373 kelvin it lose water molecule and become Y. Y is a substance which doctor use for supporting fracture bone in the right position. तो आपसे भी पता है पीओपी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। और जब फ्रैक्चर बोन आया होगा, ठीक है, तभी यहाँ से आप क्लियरली पता लगा सकते हैं। और इसके मैं रिएक्शन आपको एक बार लिख के दिखा देता हूँ। रिएक्शन है इसकी जिप्सम के साथ रिएक्ट करा रहे हैं, तो ये हो गया आपका C A S O four dot two S two O gives C A S O four half S two plus one whole one by two S two. तो ये तो है आपका पीओपी और ये है आपका जिप्सम, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक्स को हीट कर रहे हैं, ये आपका वाई हो गया पीओपी, ठीक है। ये आपका जिप्सम और पीओपी हो गया। यहाँ पर आइडेंटिफाई एक्स एंड वाई, तो एक्स इज ए जिप्सम और Y is a POP. How can X be re obtained from Y, तो इसको डायरेक्टली, ठीक है, रिएक्ट करा दो, तो C A S O four dot half S two O, ठीक है, plus one whole one by two S two O gives, ये रिवर्सिबल रिएक्शन है guys, dot two S two, ये इट्स अ रिवर्सिबल रिएक्शन। तो आप ये रिएक्शन लिख के, ठीक है, इसको आपस से जो है वो करा सकते हो। नेक्स्ट uh, बात करते हैं two solution M N N give red and blue. तो रेड है तो एसिड है, ब्लू है तो यहाँ पर एन जो बेस है। With a universal indicator in which the solution with the hydronium ion concentrator will be more. Hydronium ion concentrator किसमें ज़्यादा होगी, जो एसिड होगा मतलब M. Justify answer because M is acid, ठीक है। If both M and N solution are mixed and the resultant mixture is tested with the universal indicator it turn green, what is the nature of the salt form. तो सॉल्ट क्या न्यूट्रल है, ठीक है। जब एम और एन की रिएक्शन करवाते हैं, सॉल्ट जो निकलता है वो एसिड और बेस की रिएक्शन से, से निकलता है, तो acid plus base gives salt plus water, तो ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है, न्यूट्रल जो आपका सॉल्ट फॉर्म होगा। और xylem tissue in a plant is remove, क्या होगा जाइलम टिश्यू अगर रिमूव कर दें, जो नेक्स्ट जो 23 है, what will happen if xylem tissue in a plant is remove. तो ये पार्ट है। तो जाइलम टिश्यू क्या है, जाइलम क्या है आपका जो वाटर और मिनरल जो है वो प्लांट को ट्रांसपोर्ट करता है अपवर्ड डायरेक्शन में, और अगर ये रिमूव हो जाएगा तो plant will become dead, plant मर जाएगा। तो ये आपके यहाँ पर लिखना।
बी पार्ट क्या कह रहा है, we are injured and start bleeding. Definitely जब इंजर्ड होंगे तो ब्लीड स्टार्ट होगी, ठीक है, रेड ब्लड सेल जो है वो निकलना स्टार्ट होगा, आरबीसी हमारा। उसके बाद क्या होता है, हमारा ब्लड जो निकलना वो बंद हो जाता है ड्यू टू द प्लेटलेट्स, ठीक है, वो कोटिंग बना देता है ब्लड के ऊपर, जहाँ से ब्लड जो जहाँ से निकलता है वो, ठीक है, वो बंद हो जाता है। ट्वेंटी फोर के बारे में बात करते हैं, ए पार्ट की तरफ पढ़ते हैं। List the event in the proper sequence that take place during the process of the photosynthesis. तो गाइस मैं आपको फोटोसिंथेसिस का एक बार प्रोसेस बता देता हूँ क्या होता है। तो पहला प्रोसेस क्या होता है, एब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट एनर्जी, ठीक है। सबसे पहले प्लांट क्या करेंगे, लाइट एनर्जी को एब्जॉर्ब करेंगे, ठीक है। जैसे भी कोई लाइट एनर्जी है तो एब्जॉर्ब द लाइट एनर्जी, और यहाँ पर बाय क्लोरोफिल, ठीक है, क्लोरोफिल की प्रेजेंस है, ठीक है, वो लाइट एनर्जी जो है वो एब्जॉर्ब करते हैं। नेक्स्ट बात है, अगर मैं आपको बताऊं, ठीक है, कोई भी अगर प्लांट है तो पहले ये एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, एब्जॉर्ब लाइट एनर्जी, ठीक है, पहला पार्ट तो गया। दूसरा पार्ट क्या हुआ, ये कन्वर्ट करेगा, ठीक है, कन्वर्जन करेगा लाइट एनर्जी को, ठीक है, कन्वर्ट करेगा लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में और स्प्लिट कर देगा। ये आपका एनसीईआरटी मिल जाएगा, स्प्लिट कर देगा water molecule into the hydrogen and oxygen, ठीक है। वाटर मॉलिक्यूल जो होगा वो उसका हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में, ठीक है, कन्वर्ट कर देगा, जो कि ओ टू गैस यहाँ पर आपके निकल जाएगी। थर्ड पार्ट क्या होगा, ये रिड्यूस करेगा कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोनेट में, ठीक है। अगर मैं आपको रिएक्शन लिख के दिखाऊं, carbon dioxide plus H two gives C six H twelve O six gives six O two. तो यहाँ पर आपकी गाइस ये बैलेंस रिएक्शन है, जिसमें आपको पता है कि एच टू ओ ब्रेक हो, हो रहा है एच टू और ओ टू में, और ये सी ओ टू ये कन्वर्ट कर रहा है आपका यहाँ पर क्या, आ, ये आपका कार्बोहाइड्रेट में, ठीक है। तो ये स्टेप है जो आपको स्टार्ट करते हैं अपने और वाले पार्ट पर। Explain in brief two ways by which leaves of a plant help in excretion. तो आपको आ, दो वेज बताने जिनके हेल्प से जो लीव्स हैं प्लांट में वो एक्सक्रीशन हेल्प करते हैं। देखो आप सभी को पता है कि लीव्स के अंदर जो है वो स्टोमेटा होते हैं, स्मॉल पोस्ट, टीनी पोस्ट, ठीक है। तो जो स्टोमेटा होता है उसके थ्रू जो है वो ट्रांसपिरेशन होता है। जैसे लीव्स के अंदर कभी कभी एक्स्ट्रा वाटर हो जाता है, ठीक है, प्लांट के अंदर एक्स्ट्रा वाटर चला जाता है, तो लीव्स के थ्रू ट्रांसपिरेशन कर देते हैं। फर्स्ट। सेकंड क्या है कि लीव्स जो है वो ऑटोमेटिकली खुद डिटैच हो जाती हैं, ठीक है, लीव्स के अंदर एक्सक्रीशन आ जाता है प्लांट का, तो लीव्स का डिटैच भी होना प्लांट के लिए एक तरीके का एक्सक्रीशन है, और वो स्टोमेटा के थ्रू जो है वो ऑक्सीजन भी प्लांट के लिए एक्सक्रीशन है, तो वो स्टोमेटा के थ्रू बाहर निकाल देती है ऑक्सीजन, ठीक है, ओके। तो राइट अब बात करें ट्वेंटी फिफ्थ के बारे में, what is the difference between biodegradable and non biodegradable substances. Okay, तो यहाँ पे आपको डिफरेंस लिखना है बायोडिग्रेडेबल और नॉन, और नॉन बायोडिग्रेडेबल का। बायोडिग्रेडेबल वो होते हैं जो दो substance which are degrade by the environment, ठीक है, या by the micro organism, by the attack of micro organism. और नॉन बायोडिग्रेडेबल वो होता है जो सब्सटेंस डिग्रेड ना हो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अटैक से, ठीक है, या एनवायरनमेंट में। तो इसका अगर एग्जाम्पल की बात करें तो बायोडिग्रेडेबल में आपको जो है वो लिखना था आपका, ठीक है, vegetable peels, and non biodegradable में आपका जो है प्लास्टिक बैग्स यहाँ पर आएगा।
ओके, तो गाइस अब नेक्स्ट बात करते हैं list two method of safe disposal of biodegradable domestic waste, ठीक है। तो बायोडिग्रेडेबल डोमेस्टिक वेस्ट का सेफ डिस्पोजल क्या है, वर्मी कंपोस्ट, कंपोस्ट, ठीक है, जो खाद बनाते हैं या फिर आप उन्हें प्लांट्स के लिए जो, ठीक है, प्लांट्स के एग्रीकल्चर में आप यूज़ कर सकते हो, तो वो आपको यहाँ पर मेथड लिख लें। नेक्स्ट बात करते हैं ट्वेंटी सिक्स, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स में क्या है, ये बोल रहा है कि एक आपको ये डायग्राम दे रखा है और ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। अगर आप एनसीईआरटी में आई वाला चैप्टर देखें तो ये डायग्राम आपको एनसीईआरटी में मिल जाएगा। जिस बच्चे एनसीईआरटी करे वो क्वेश्चन तुरंत लगा देगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आ, यहाँ पर पहले पार्ट की तरफ बात करें, identify the defect of vision showing या शोन इन अ फिगर। तो इस फिगर में कौन सा विजन है, देखो ये, ये यहाँ पर रेटिना होता है, ठीक है, रेटिना के बिहाइंड बनना है यहाँ पर। तो ये जो आपका डिफेक्ट है इसे बोलता है हाइपरमेट्रोपिया, ठीक है, ये जो डिफेक्ट है इसको बोलता है हाइपरमेट्रोपिया। और इसके क्या कॉजेज हैं, मतलब ये जो हाइपरमेट्रोपिया है तो ये क्यों होता है, ऐसा क्या हो जाता है आईज में कि ये आपका हाइपरमेट्रोपिया हो जाता है। ओके, उससे पहले हम बात करते हैं गाइस कि इसमें कौन सा करेक्टिव लेंस हम यूज़ कर सकते हैं। तो देखो ये इमेज यहाँ पर बन रही है, इसको यहाँ पर बनाना तो मतलब कन्वर्ज करना पड़ेगा। तो कन्वर्ज के लिए हम कन्वर्जिंग लेंस यूज़ करेंगे, दैट इज द कॉन्वेक्स, ठीक है। क्या इतनी बातें समझ आई हैं? तो यहाँ पर आपको इन्हीं चीज़ों का ध्यान रखना है कि आपको वहाँ पर कौन सा लेंस यूज़ करना है, ठीक है। आइदर वो आप मायो, मायोपिया है तो वहाँ पर आपका कॉनकेव लेंस यूज़ होता है, और आपका अगर हाइपरमेट्रोपिया है तो यहाँ पे आपको कॉन्वेक्स लेंस यूज होगा। ओके, तो ये डिफेक्ट क्यों होता है? तो this effect arise either because of the focal length of the eye lens is too long, या तो फोकल लेंथ लॉन्ग हो जाती है, या फिर वहाँ पे जो आई बॉल का जो साइज है ना वो स्मॉल हो जाता है। तो दो केसेस है यहाँ पे आप लिख सकते हैं दोनों में। सेक्शन सी, पहले पॉइंट की तरफ बात करते हैं। Write a balance chemical equation to show the reaction that occur when a piece of the aluminium is dipped in a dilute solution sulphuric acid. अब भाई मैं आपको सल्फ्यूरिक एसिड के साथ तो हो जाएगा S two S O four, ठीक है, और जब ए एल की S two S O four के साथ हम रिएक्ट, रिएक्शन कराएंगे तो हो जाएगा A L two S O four का whole thrice plus H two. बस सिंपली आपका ये फॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट बात करते हैं guys, write the colour of the solution formed when the copper oxide is treated with hydrochloric acid, give the reason of your observation. जब कॉपर ऑक्साइड, ठीक है, रिएक्ट होता है, आ, इसको मैं रिएक्शन लिख के दिखा देता हूँ, ठीक है, वेट अ मिनट। ओके, तो गाइस जब कॉपर ऑक्साइड यहाँ पर आपका, ठीक है, रिएक्ट होता है आपका एच सी एल के साथ, तो ये बनाता है C U C L two, ठीक है, ये बनाता है C U C L two plus H two, ये होता है आपका ग्रीन कलर का, ठीक है, तो ये होता है आपका ग्रीन कलर का। तो आपको यहाँ पर रीजन दे देना और ये वाली रिएक्शन लिख के दिखानी है। ये होता है कॉपर सेकंड होता है यहाँ पर, कॉपर सेकंड क्लोराइड, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं define double displacement reaction, reaction. तो डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन जो होती है वो होती है व्हेन आयंस आर एक्सचेंज, ठीक है, In this reaction the ions exchange with each other. तो यहाँ पर इस रिएक्शन में जो आयंस होते हैं वो एक्सचेंज हो जाते हैं। Write the chemical equation of double displacement reaction which is also a neutralisation reaction. तो न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन में आप एच सी एल और एन ए एच की रिएक्शन कराओगे तो वहाँ पर आपका एन ए सी एल और एच टू ओ बन जाएगा। प्रेसिपिटेशन रिएक्शन, ठीक है, प्रेसिपिटेशन रिएक्शन आपको एन सी ई आर टी मिल जाएगा, B A C L two और N A two S O four की जो आप रिएक्शन कराओगे तो वहाँ पर आपको जो एन सी ई आर टी की आपकी प्रेसिपिटेशन या डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन वो यहाँ पर आपको लिख देनी है। 29 के बारे में बात करते हैं। A student has focus the image of an object of height 3 centimetre. Okay, तो स्टूडेंट ने, अ, फोकस करा, ठीक है, एक, अ, एक इमेज को जिसकी height, uh, image of an object जिसकी हाइट आपकी 3 सेंटीमीटर है, white screen using a concave mirror, concave mirror की हेल्प से। फोकल लेंथ इसकी 12 दे रखी है, the distance of the object from the mirror is 18 centimetre. Okay, तो गाइज अब यहाँ पर, ठीक है, ये आपका आ, जो न्यूमेरिकल है वो काफ़ी अच्छा न्यूमेरिकल मैं सोल्व करा देता हूँ। तो इसमें गाइज एच ओ इसमें दे रखा है 3 सेंटीमीटर और यहाँ पर आपका कोन के मिरर है तो फोकल लेंथ इसकी माइनस का 12 सेंटीमीटर हो जाएगी और यू और ये इसमें आपका दे रखा है माइनस का 18 सेंटीमीटर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको वी निकालना है तो ये हो जाएगा one upon F equal to one upon V, mirror है तो प्लस वन अपॉन यू, ठीक है। तो वन अपॉन एफ कितना, one upon F equal to one upon minus का twelve, one upon V plus eighteen, minus का है तो ये हो जाएगा वन अपॉन माइनस का एटीन, ठीक है। वन अपॉन वी इधर रह जाएगा और यहाँ पर equal to, one upon eighteen minus का वन अपॉन ट्वेल्व, ये इसका एल से ले लेंगे, ये हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स, टू माइनस का थ्री माइनस का वन अपॉन थर्टी सिक्स, ये हो गया आपका थर्टी सिक्स, ठीक है। जब भी आपका थर्टी सिक्स हो गया माइनस का, रेसिप्रोकल करेंगे ना सेंटीमीटर, तो वी आपका थर्टी सिक्स हो गया यहाँ पर। और height of the image, image की हाइट आपको निकालनी है तो H I upon H O equal to minus का वी बाई यू, ठीक है। एच आई कितनी दे रखी है आपको निकालनी है, एच आपको दे रखा है थ्री माइनस का वी माइनस का माइनस का थर्टी सिक्स और ये हो जाएगा आपका, अ, यू एटीन माइनस का, ठीक है। तो एच आई कितनी होगी आपकी माइनस का सिक्स, तो यहाँ पर आपको दोनों एच आई भी निकल गए और ये भी निकल गया, ठीक है। Define the power of lens, तो पावर ऑफ लेंस आपको डिफाइन करना है। Power of lens is define as the reciprocal of the focal length, simply आप लिख सकते हैं। The focal length of a lens is minus का टेन, फोकल लेंथ माइनस का टेन दे रखी है। Write the nature of the lens, अब माइनस का टेन है मतलब माइनस का मतलब कॉनकेव लेंस होगा यहाँ पर। पावर इसकी निकालनी है तो पावर का फॉर्मूला क्या होता है, P equal to one upon F, तो यहाँ पर P equal to one upon F हो गया। फोकल लेंथ इसकी दे रखी है माइनस का टेन सेंटीमीटर, तो ये हो जाएगा hundred upon ten, hundred upon ten को जब सेंटीमीटर में रहता है तो हंड्रेड अपॉन एफ कर देते हैं, अगर मीटर में रहता है तो वन अपॉन एफ करते हैं। जीरो से जीरो कट गया, हो गया मा-, ये हो गया टेन डायप्टर माइनस का, ठीक है। तो माइनस तो हम लगाएंगे यहाँ पर, तो कॉनकेव लेंस यहाँ पर आप, अप, आ, हम यूज़ कर रहे हैं। If the object place 20 centimetre, okay, if an object is placed at the distance 20 centimeter from the optical center according to the new Cartesian convention, what will the sign of the magnification? Magnification का साइन क्या होगा? ठीक है, आप सभी को पता है कि ये कॉन, केव है, राइट, ये आपका कॉनकेव लेंस, और कॉनकेव लेंस का जो मैग्निफिकेशन होता है वो ऑलवेज पॉजिटिव होता है, क्योंकि एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जो इमेज फॉर्म्ड होती है, ठीक है, वो ऐसे होती है, ठीक है, जो इमेज फॉर्म्ड होती है वो इस तरीके से होती है, ठीक है, यहाँ पर तो जो फॉर्मूला होता है H I upon H O, ठीक है, या ये एम होता है, ठीक है, H I upon H O. तो एच आई और एच ओ, ठीक है, यहाँ पर दोनों ही पॉजिटिव हैं, तो जब कैंसिल आउट होगा तो पॉजिटिव बनेगा, तो magnification always is the positive, ठीक है। ओके, तो गाइज ये वाला हमारा फिनिश हो गया। अब हम थर्टी की बात करते हैं। With the help of the activity explain the action of the saliva on the food we eat. तो जो हम फूड ईट करते हैं तो उसमें क्या होता है, आ, हमारा, आ, आ, स्टार्च होता है, ठीक है। तो स्टार्च जब सलाइवा के साथ, क्योंकि सलाइवा के अंदर सैलिवरी अमाइलेज होते हैं, तो वो स्टार्च को ब्रेक डाउन कर देता है मेल्टोज में, ठीक है। तो अब इसमें हम आयोडीन की ड्रॉप ऐड करेंगे, या ये आपको एक्टिविटी मिल जाएगी लाइफ प्रोसेस में, 6.3 एक्टिविटी है ये। तो जब हम स्टार्च डालेंगे वहाँ पर, तो जिसमें ऑलरेडी आयोडीन, अ, ठीक है, स्टार्च मिल जाएगा, आयोडीन वहाँ ब्लू कलर में चेंज हो जाएगा। बट सलाइवा वाले केस में वो स्टार्च को पूरा ब्रेक डाउन कर चुका है, तो वहाँ ब्लू कलर आपको नहीं दिखेगा। तो वही आपको पूरा प्रोसेस यहाँ पर लिखना था। Uh, why is the bile juice important in the process of digestion? तो बाइल जूस क्या होता है, ये फैट को इमल्सिफाई करता है, राइट, और ये ट्रिप्सिन को भी एक्टिवेट कर देता है, और जितने भी आपके फैट के ग्लोब्यूल्स होते हैं उन्हें स्मॉल ग्लोब्यूल्स में ब्रेक डाउन कर देता है। नेक्स्ट बात करते हैं गाइस यहाँ पर 31 के बारे में। पहला, straight cylindrical conductor is suspended with its axis perpendicular to the magnetic field of a horseshoe magnet. The conductor get displaced towards left when the current is pass through it. What will happen to the displacement of the conductor if the, पहला पॉइंट क्या है, current through it is increase. अगर करंट इंक्रीज करेंगे, ठीक है, तो वहाँ पर डिस्प्लेसमेंट इंक्रीज होगा, ये बात ध्यान रखना। तो current increase and displacement is increase. Horseshoe magnet is replace by another, जितना भी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट से रिप्लेस करेंगे उतना ही ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट होगा। Direction of the current reverse, if the direction of the current is reverse then the displacement also will be the reverse, left तो राइट और अप है तो बॉटम, ठीक है, इतनी बात आप ध्यान रखना। Name and state the rule of for determine the direction of the force and current conductor in magnetic field. तो फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल है, ठीक है, ये वाला फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल है, तो ये हो जाएगा एफ, ठीक है, फोर्स, मैग्नेटिक फील्ड, और ये हो गया आपका करंट, ठीक है। तो ये आपका फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल यहाँ पर आपको लिखना था, और इसको स्टेट भी आप सिंपली कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं guys, draw the, uh, pattern of a magnetic field produce around the vertical, uh, current carry conductor, uh, conductor pass through the horizontal cardboard, mark the direction. Draw the magnetic field line produce around the vertical conductor. अच्छा, तो vertical conductor passing through the current pass हो रहा है इसमें। Mark the direction of the current and the magnetic field. Okay, अब इसमें क्या है, आ, इसका मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ कि जब ये कार्डबोर्ड है, ठीक है, ये करंट ऐसा जा रहा है बाहर में, तो करंट ऐसा जा रहा है तो इस, इस तरीके से मूव होगा ऐसा करके, तो ये इस तरीके से मूव हो जाएगा, ठीक है। ये मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है, ये आपका करंट है। और जब ऐसे जाएगा नीचे की तरफ तो ये ऐसे हो जाएगा, ठीक है, इस तरीके से। आपको पता है राइट हैंड थंब रूल जो है बस वही आपको यहाँ पर लगाना। तो राइट हैंड थंब रूल यहाँ पर आप लिख देना, स्टेट भी कर देना और ये डायग्राम भी बना देना pattern. How is ozone formed in the higher level of atmosphere? Ozone कैसे फॉर्म्ड होते हैं हाई लेवल ऑफ एटमॉस्फेयर में? ओ टू जो है वो ब्रेक डाउन हो जाता है ओ प्लस ओ में, राइट। और जब ओ टू से अगेन इस नेटिव ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है तो ओ थ्री फॉर्म्ड कर लेता है और ओ थ्री ओजोन होती है। Damage of the ozone layer is is a cause of the concern, बिल्कुल, क्योंकि ओजोन लेयर अगर डैमेज होगी तो हार्मफुल अल्ट्रावायलेट रेज अर्थ पर आ जाएंगी, जो कि बायोटिक जो भी हमारे रिसोर्स है वो ख़राब, बिल्कुल सब, ठीक है, जीवन नष्ट कर देगा हमारी जो हार्मफुल ओजोन लेयर है, आ, जो हमारी हार्मफुल सॉरी जो हमारी हार्मफुल यूवी रेज है, ठीक है। तो यूवी रेज जो है वो, आ, जो प्रोटेक्ट करता है रूवी यूवी रेज से हमें, वो ओजोन होती है, ठीक है। 33, draw the level diagram to show the dispersion of the beam of a white light and the formation of the rainbow. तो डिस्पर्जन ऑफ वाइट लाइट, ठीक है, एंड फॉर्मेशन ऑफ रेनबो। तो यहाँ पे आपको यार गाइज ये कर देना है कि ये आपको, ठीक है, इस तरीके से बना देना है ये वाला, ठीक है। प्रिज्म का आपको पता ही होगा ना, ये वी और ऊपर आई होता है विब और आर की जो है वो कम, ठीक है, वो डेविएट होता है अपने पास से, इसलिए हम आर जो है वो सिग्नल में यूज़ करते हैं, आप सभी पता ही होगा। वॉयलेट ज़्यादा वो होता है, ठीक है, इन इंसिडेंट ज़्यादा होता है या फिर अपने पाथ से रिफ्लेक्ट ज़्यादा होता है। Okay, formation of rainbow same आप यूज़ कर सकते हैं dispersion. Section D 34, where are testis located in the human males and why. तो ये स्क्रोटम में लोकेटेड होती हैं क्योंकि स्पर्म फॉर्मेशन के लिए बॉडी से पाँच, अ, चार पाँच डिग्री कम टेम्परेचर चाहिए, इसलिए ये बॉडी से बाहर होती है स्क्रोटम में। State two function of testis, ये टेस्टिस क्या होती हैं, टेस्टोस्टेरोन हार्मोन प्रोड्यूस करती है और ये साथ में स्पर्म भी प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है। तो ये दोनों इसके, अ, यूजेस हैं टेस्टिस के। In a, in a human female one of the ovary release egg every month, ठीक है। State the change take place if the egg is fertilize. अगर एग फर्टिलाइज हो जाता है, ठीक है, वो एक तरीके का फिर एम्ब्रियो डेवलप कर लेता है, फिर आगे वो जो है प्लेसेंटा के हेल्प से वो एक न्यू बेबी फॉर्म्ड हो जाता है, तो प्लेसेंटा वहाँ पर जो है न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है मदर, अ, यूट्रस के अंदर, अगर वो स्पर्म से मिल जाता है एग, तब ये पूरा, ठीक है, एम्ब्रियो बनता है वहाँ पर, ठीक है। तो ये प्रोसेस होता है। द एग इज, अगर एग फर्टिलाइज नहीं होता तो ये मेंस्ट्रुएशन साइकिल के थ्रू ये अट्ठाईस, ट्वेंटी एट डेज के बाद ये बॉडी से बाहर निकल जाता है। What is done during the surgical method in males and females to prevent the pregnancy, ठीक है।
तो ये जो सर्जिकल मेथड जो होते हैं जो यूज़ करे जाते हैं, ठीक है, मेल्स और फीमेल्स में कौन-कौन से सर्जिकल मेथड होते हैं जिससे प्रेगनेंसी को हम प्रिवेंट कर सकते हैं। तो जो मेथड्स होते हैं जो मेनली मेल्स में यूज़ करे जाते हैं सर्जिकल मेथड, वो है वेसेक्टोमी, और जो फीमेल में यूज़ होते हैं वो है ट्यूबेक्टोमी, ठीक है। तो ये मैंने दो मेथड्स आपको बता दिए, ये आपको लिखने थे। What happen when leaves of the bryophyllum fall into the soil, fall on the soil. अगर लीव्स ऑफ द ब्रायोफाइलम, ठीक है, सोइल के ऊपर गिर जाएंगे तो एक न्यू ब्रायोफाइलम प्रोड्यूस हो जाएगा। Planaria is cut into many pieces, वो रीजनरेशन के थ्रू जो है वो हर एक इंडिविजुअल जो कट हो जाता है वो एक न्यू इंडिविजुअल फॉर्म हो जाता है। Spirogyra of Rhizopus, sporangia of Rhizopus on maturation liberate spores, ठीक है, ये इस पर स्पोर के थ्रू अपनी न्यू जनरेशन, ठीक है, बनाता है। मेथड्स या mention the mode of reproduction in each of the above three cases. तो इसमें जो होता है वो आपका होता है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, सेकंड केस में होता है आपका रीजनरेशन, थर्ड केस में होता है आपका स्पोर फॉर्मेशन। और नेक्स्ट बात करते हैं write the changes that occur in the flower once the fertilization take place. तो कौन कौन चेंज होता है फ्लावर के अंदर जब फर्टिलाइजेशन होता है, तो ये आपका पोस्ट फर्टिलाइजेशन में आ जाता है, जहाँ पे वो ऑलरेडी, ठीक है, मेल और फीमेल गैमेट्स आपस में मिल गए, बट वहाँ पर जो है वो, ठीक है, जो टफ कोटिंग जो है वो, ठीक है, बन जाती है। और ये आ, जो भी यहाँ पर सीड्स, मेनली जो सीड्स बनती है वो आपका प्रोसेस है पोस्ट पोस्ट फर्टिलाइजेशन में, तो ये यहाँ पर आपको लिखना था। ओके, तो गाइस नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर define the electric power and the S I S I and state is S I unit. The commercial unit of electrical energy is known as unit. Write the relation between the unit and joule. तो इलेक्ट्रिक पावर क्या है, इलेक्ट्रिक पावर क्या है, the rate of dissipation of energy, ठीक है। तो जो पी होता है, P equal to W upon T होता है मेनली। इसके और भी फॉर्मूला होते हैं कि P equal to V I B होता है। So the amount of dissipation of energy, तो ये आपका इलेक्ट्रिक पावर होता है, एसआई यूनिट इसकी वाट होती है। रिलेशन बिटवीन क्या है जूल और एनर्जी में, तो वन यूनिट और जूल में वन यूनिट या वन किलो वाट आवर या one unit equal to three point six ten की पावर सिक्स जूल, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट बात करते हैं, in a house two bulb of fifty watt each are use for six hour daily and the electric geyser of one kilo watt is use for one hour daily. तो ये मैं सोल्व भी करा देता हूँ ना आपको, ठीक है, ये मैं सोल्व करा देता हूँ यहाँ पे। तो जैसे फिफ्टी वाट का है, ठीक है, और फिफ्टी वाट के कितने हैं, टू बल्ब है, टू बल्ब है, ठीक है। तो ये हो गया आपका टू इंटू फिफ्टी, ये हो गया हंड्रेड वाट, ठीक है। अब बोल रहा है कि सिक्स आवर डेली चला, तो इंटू सिक्स कर देंगे हम, एंड देन थर्टी डेज तक चल रहा है, बढ़िया। तो यहीं पर ये डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर देंगे हम, हो जाएगा आपका वन एट ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो एटीन किलो वाट, ठीक है, सिंपली। अब बोला है एक गीज़र है, ठीक है, एक गीज़र है जो कि एक किलो वाट का है, और कब तक चल रहा है ये, एक आवर चल रहा है, तीस दिन तक चल रहा है, तो ये हो गया आपका थर्टी किलोवाट, ठीक है। ये टोटल मिल गया आपका, टोटल हो गया आपका अट्ठारह plus thirty that is forty eight kilowatt. तो फोर्टी एट किलोवाट यहाँ पर आपका हो गया है। अब बोल रहा है कि calculate the total energy consume in a month thirty days. Okay okay okay, one some minute, ये आपका हो गया, आवर भी है ना इसमें, हम्म, kilowatt hour, kilowatt hour, kilowatt hour, क्योंकि आवर है ना सिक्स आवर, ठीक है, तो किलोवाट आवर हो गया गाइस ये। तो क्या इतनी बातें समझ आ रही हैं? तो हो गया फोर्टी एट, ठीक है। अब फोर्टी एट किलोवाट आवर हो गया, तो फोर्टी एट इंटू कितने रेट पर चल रहा है, आठ, ठीक है, तो ये आपका, आपका जो है वो अमाउंट आ गया, ठीक है। तो फोर्टी एट इंटू एट, ठीक है, अगर ये सिंपल मैं सोल्व करूँ फोर्टी एट इंटू एट, ये हो जाएगा थ्री एट फोर, तो थ्री एट फोर रुपीज़ आ गया, थ्री एट फोर रुपीज़ डायरेक्ट। तो यहाँ पर थ्री एट फोर रुपीज़ आ जाएगा आपका। Explain why carbon form compound mainly by covalent bond, क्योंकि कार्बन जो है वो कैटिनेशन प्रॉपर्टीज़ भी है, प्लस कार्बन जो है वो कोई भी आयंस फॉर्म नहीं करता, ठीक है, आयंस फॉर्म नहीं करता, इसका मतलब ये है कि ना तो कार्बन एनायन फॉर्म करता, ना कार्बन कैटायन फॉर्म करता, ना एनायन ना कैटायन, तो इसलिए इसके पास क्या बचता है, शेयरिंग का ऑप्शन बचता है, इसलिए कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म करता है। Explain the brief two main reason why the carbon form a large number of compound. Catenation property जो होती है, ठीक है, और इसकी जो वैलेंसी है चार वैलेंसी है, इसलिए ये लंबी चैन फॉर्म कर सकता है। नेक्स्ट बात करते हैं why does carbon form strong bond with the most other element, क्योंकि कार्बन का क्या है वो साइज छोटा है, साइज छोटे होने की वजह से जो कार्बन का जो न्यूक्लियस है ना वो बहुत ज़्यादा पास है। जैसे मैं आपको यहाँ पर भी बताऊँ, ठीक है, कार्बन के बारे में, ये पेज काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, भर गया है, तो मैं यहाँ पर आपको एक बार डिस्कस कर देता हूँ, दूसरा पेज ले लेता है। ओके, यहाँ पर बताता हूँ, ठीक है, जो एक कार्बन है ना, ये कार्बन के पास जितने भी हाइड्रोजन है या सी एल है या बी आर है, तो इसका साइज छोटा है यार, ठीक है, तो इसका जो न्यूक्लियस है इनकी दूरी भी कम है, ठीक है, तो जितनी दूरी कम है उतना ही फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगा, ठीक है। तो due to the small size of carbon the nuclear force of attraction is more in carbon, that's why it form the strong bond with other element. Uh, write the name and general formula of chain hydrocarbon is, uh, in which the addition reaction with the hydrogen can take place, ठीक है। ओके, तो uh, यहाँ पर हमें बताना जनरल फॉर्मूला हाइड्रोकार्बन का जिसमें एडिशन रिएक्शन हो सकती है, ठीक है। तो ये जो फॉर्मूला होता है ये होता है, ये आपका अनसेचुरेटेड, ठीक है, होता है आर आर, ठीक है, और आर और आर क्या है, ये कार्बन की, ठीक है, एक लंबी चैन होगी यहाँ पर, कार्बन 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 होंगे। अब इसको एडिशन रिएक्शन में अगर हम ले जाएंगे तो एन टू और एच टू और निकल के प्रेजेंस में। तो ये होगा आपका कार्बन, कार्बन, ये एच, ये एच, ये आर, ये आर, ये आर और ये आर। तो ये आपको यहाँ पर लिखना था। और नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर, state the essential condition required for the addition reaction. तो कंडीशन मैंने आपको बता दी है, निकल और एच टू की प्रेजेंस है। Write the chemical equation given the name of the reactant and product of such reaction. How the addition reaction different from the substitution reaction. Addition reaction में क्या होता है और सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में क्या होता है। एडिशन रिएक्शन में जो है हाइड्रोजन, ठीक है, वो ऐड होता है। सब्स्टिट्यूशन में एक, एक, अ, जो क्लोरीन है या ब्रोमीन है वो सब्स्टिट्यूट हो गया, दूसरा आपका एलिमेंट आ जाता है। ये आपको यहाँ पर लिखना था, बाकी आप डिटेल एनसीईआरटी में से ले सकते हैं। और write the structure of the benzene. Benzene का आपको स्ट्रक्चर बनाना है, जो बेंजीन का स्ट्रक्चर वो बनता है वो आपका इस तरीके से बनता है, या एक स्ट्रक्चर आपका गाइस इस तरीके से भी बनता है बेंजीन का, ठीक है। यहाँ पर आप एच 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 ये भी आप यहाँ पर लगा सकते हैं, तो both are, both are correct. Next बात करते हैं सेक्शन ई, ये कि हम केस बेस पर आ गए, काफ़ी ज़्यादा जल्दी हमने सोल्व कर लिया paper. In some families either rural और urban females are tortured for giving the birth to the female child. They do not seem to understand the scientific reason behind the birth of a boy और a girl. Uh, in fact the mother is not responsible for the sex of the child and it has been genetically proved that, uh, the sex of a newborn is determined by what the child inherit from the father. Okay, तो बिल्कुल सही बात है, जो सेक्स है किसी भी न्यूबॉर्न बेबी का वो उसके फादर के बेसिस पर होता है। क्यों? क्योंकि फादर के अंदर क्या होता है, वाई क्रोमोसोम, वाई क्रोमोसोम जहाँ आएगा वो आपका मेल हो जाएगा, ठीक है। तो वाई क्रोमोसोम पर ही डिपेंड होता है। State on the basic the sex of the newborn baby determined in human due to the Y chromosome. Why is the pair of the sex chromosome called the mismatch pair in the male, ठीक है, एक्स वाई जो होता है जो मिसमैच होता है। Uh, how is the original number of the chromosome present in the parent restore the progeny, ठीक है, जो आपका, uh, ठीक है 23 पेयर ऑफ होते हैं क्रोमोसोम के, और जो अगर दोनों 23 23 मिले तो 46 बनता है, बट ऐसा नहीं होता, चाइल्ड के अंदर भी 23 ही जाते हैं, ठीक है। तो इसका रीज़न आपको यहाँ पे लिखना था। और why giving the two example the organism in which the sex is not genetically determined, तो यहाँ पर आप, ठीक है, रेप्टाइल्स में एक बार, अ, ठीक है, जो ऑर्गेनिज्म होते हैं वो अलग प्रोसेस यूज़ करते हैं आपका, ठीक है, जो रिप्रोडक्शन का, तो एक बार आप जाकर गो थ्रू कर सकते हैं, ये आपका एनसीईआरटी मिल जाएगा। Many optical instrument consist of a number of a lens, they are combined to increase the magnification and the sharpness of the image. The net power P and the lens plays in the contact is given by the alphabetic. ये आपको यार, ठीक है, एनसीईआरटी मिल जाएगा ये, ठीक है, अगर आप देखोगे ना तो ये आपका मोर टू नो वाला जो होता है उसमें आपको मिल जाएगा। अगर बहुत सारे लेंस लगा दिए तो पावर सबकी प्लस हो जाती है। This is also term at the simple additive property use करते हैं पावर ऑफ लेंस के लिए। Widely use to design the lens system, cameras, microscope, telescope. These lens system can have the combination of convex lens और कॉनकेव लेंस, बिल्कुल। The nature of the convergent और divergent of the combination of the convex lens of a power plus का four D and the concave lens minus का टू डी। तो इनका कॉम्बिनेशन की हमें पावर निकालें और कन्वर्जेंट डाइवर्जेंट क्या बनता है, तो फोर डी प्लस फॉर्मूला आपको पता ही है, माइनस का टू डी, तो हो जाता है फोर प्लस माइनस का टू प्लस का टू, और ये होता है आपका कन्वर्जेंट, कन्वर्जिंग है, ठीक है, कॉन्वेक्स लेंस है। Calculate the focal length of a lens of power minus का टू पॉइंट फाइव डी, तो F P equal to one upon F, F equal to one upon P, one upon minus का टू पॉइंट फाइव, ठीक है, और ये आपका हो गया माइनस का ten upon twenty five, zero point four dioptre, ठीक है, तो जीरो पॉइंट फोर डायप्टर आपका ये हो गया। अब माइनस है तो माइनस का मतलब आप सभी को पता ही होगा आपका concave lens. Draw ray diagram to show the nature and the position of the image formed by the convex lens of power plus का 0.1 डायोप्टर। ये क्वेश्चन मुझे कराना पड़ेगा आपको, ठीक है। क्या बोल रहा है इसमें, पावर कितनी है, 0.1 डायोप्टर, तो एफ कितनी हो जाएगी, वन अपॉन ज़ीरो पॉइंट वन। तो अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो हो जाएगा टेन, ठीक है, ये हो जाएगा टेन मीटर। तो अगर मैं बात करूँ ये हो जाएगा आपका थाउजेंड सेंटीमीटर। काफ़ी बड़ी फोकल लेंथ बन गई ये तो। अब बोला कि ये ट्वेंटी सेंटीमीटर पर रखा है। अब जी लेंस की अगर फोकल लेंथ थी आपकी, convex lens, okay convex lens है, जब लेंस की फोकल लेंथ, ठीक है, वो आपकी थाउजेंड सेंटीमीटर है और एक बोला ट्वेंटी पर रखा है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर रखा होगा, तो यहाँ पर ऐसे करा, ऐसे चला गया, ठीक है, एक ऐसे चला गया, तो ये कहीं तो मीटर होंगे नहीं, कहीं पर आगे बड़ी इमेज फॉर्म्ड होगी, तो यहाँ पर एक बड़ी कोई बड़ी इमेज फॉर्म्ड हो गई यहाँ पर, ठीक है, समवेयर, तो एक बड़ी इमेज कोई फॉर्म्ड हो गया है, ठीक है, और इरेक्ट होगी इमेज। बोला है when object is placed in distance twenty centimetre from the optical centre, ठीक है, तो रे डायग्राम हमने बना दिया। नेक्स्ट बात करते हैं, how is the virtual image formed by the convex lens different from the formed by the concave lens. तो वर्चुअल इमेज, ये वर्चुअल इमेज है, एक तो ये हो गया, और अगर मैं बात करूँ इसकी, ये वाले लेंस की, ये होता है आपका कॉनकेव लेंस। जो इसकी वर्चुअल इमेज होती है वो एक ऑब्जेक्ट अगर मैं यहाँ रखता हूँ तो एक तो ऐसे निकल गए, ठीक है, एक ऐसे हो गई, तो इसकी एक ये वर्चुअल इमेज होगी। तो कैसे डिफरेंट है, इसकी वर्चुअल इमेज में जो इमेज है वो बड़ी बनती है, इसकी वर्चुअल इमेज में जो इमेज है वो डिमिनिश छोटी बनती है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पर लिखना था। Under which condition the convex and concave lens form the virtual image. तो इसमें तो सारे केसेस में बनती है, ऑल केसेस, बट इसमें क्या बनती है, between F and optical centre, ठीक है, ये कॉन्वेक्स है कॉनकेव है। तो मैंने आपको कंडीशन बता दी ऑल केस में between F and optical centre. तो गाइज आई थिंक, ठीक है, हमारा जो है वो मेनली पूरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। एक और क्वेश्चन था, ये हमारा एक और बच गया थर्टी नाइन, ठीक है, इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं एक बार। Metals are required for a variety of purpose, for this we need their extraction from their ore, ठीक है, ये ओर वाले मेटल नॉन मेटल में से। Ore mine from the earth are usually contaminated with many impurities which is report prior to the extraction of metal. The extraction of the pure metal involved in the following step.
कंसंट्रेट करते हैं और को एक्सट्रैक्ट करता है, रिफाइन करता है, ठीक है। Name the ore of the mercury, तो ओर ऑफ द मरकरी क्या होता है, सीनाबार, ठीक है, H G O. What happen to the zinc carbonate when strongly heated supply in the limited supply of the air, तो जिंक कार्बोनेट है, ठीक है, Z N C O three, तो इसको कैल्सिनेशन एक प्रोसेस होता है, ठीक है, जहाँ पर ये कन्वर्ट होता हो जाता है जेड एन ओ में। तो आप यहाँ पर रिएक्शन लिख लेना। ओके, तो एक्सोथर्मिक यहाँ पे the reaction of a metal A with F E two O three is highly exothermic and it join the railway track. तो आप सभी को पता ही है थर्माइट रिएक्शन है एल्यूमिनियम की, A L plus F E two O three gives A L two O three plus F E, ठीक है। तो ये आपकी रिएक्शन हो गई। और write the chemical equation for the reaction A metal, ठीक है। तो मैंने आपको रिएक्शन करा दिया एल्यूमिनियम के साथ, आइडेंटिफाई मेटल एल्यूमिनियम। तो गाइस ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, ये आपको एक बार चेकआउट करना है। We can not use the carbon for to obtain from the sodium and sodium oxide why, ये आप चेकआउट करना, ये आपको एनसीईआरटी में से डेफिनेटली क्वेश्चन मिल जाएगा एनोड कैथोड वाला मेटल नॉन मेटल का। ओके, तो गाइज, अ, ये पूरा कंप्लीटली मैंने आपको पेपर सोल्व कराया, ये प्रीवियस ईयर पेपर था हमारा 2023। आई होप वीडियो आपको अच्छी लगी, काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी तो एक बार इस वीडियो को लाइक जरूर करना और चैनल पर नए तो यार शेयर जरूर करना, ठीक है, दोस्तों के साथ। अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और ऐसी वीडियो चाहिए तो एक बार कमेंट जरूर करना। आ, पेपर बहुत अच्छा था, ठीक है, एनसीईआरटी में से था। चलो थैंक यू, अब आपसे मिलते हैं next video. Thank you so much, bye bye, take care, good bye, see you soon next video, bye bye.